हेलो गाइज, मैं हूं हरी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अपना कोचिंग सेंटर। एक बार फिर से तहे दिल के साथ स्वागत करता हूं गाइज आज के सेशन में। और जैसा आप सभी जानते हैं, इस सेशन में आप लोग को टॉप 25 क्वेश्चन का प्रैक्टिस सेट करवाया जाता है गाइज, वो भी 10 मिनट में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का क्लास गाइज। और आज का हमारा मोटिवेशन थॉट है गाइज, कैसे हार मान लूँ इन तकलीफ़ों से, मेरी तरक्की की आस में मेरी माँ बैठी है। जी गाइज, <clears throat> वे लोग जो जिनके हौसले थोड़े से कम हो चुके हैं, तो याद रखिएगा इस कोट आप लोगों को सटीक फिट बैठती है गाइज। हार मत मानिए इन तकलीफ़ों से, क्योंकि आपकी आस में कोई ना कोई तो ज़रूर बैठी होगी गाइज। उनके लिए आप लोग को ये लक्ष्य आप लोग को हासिल करना होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का क्लास गाइज। और आज का पहला सवाल है आप लोग के बीच में, किसने कलिंग, ओड तथा बंगाल के पाल पर आक्रमण किया, जो कि तमिल प्रदेश से किया गया प्रथम उत्तरी सैनिक अभियान था, और साथ ही जिसने एक इस ऐतिहासिक भ्रम को तोड़ा कि उत्तर से ही दक्षिण को विजित किया जा सकता है, दक्षिण से उत्तर को नहीं। चार ऑप्शन आप लोगों के बीच है, सही आंसर कमेंट कीजिए। जी बिल्कुल सही जवाब है, option number A is the correct answer हो जाएगा दोस्तों, राजेंद्र प्रथम के द्वारा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है गाइज, किसने इंडोनो-, इंडोनेशिया के एक द्वीप सुमात्रा के विजय साम्राज्य के शासक संग्राम विजयोतुंग वर्मा को पराजित किया तथा निकोबार द्वीप समूह व मलेशिया प्रायद्वीप के मध्य कंडारम, जिसे आधुनिक केदाह कहते हैं, सहित बारह द्वीपों पर अधिकार कर लिया? चार ऑप्शन आप लोग के बीच है। जी बिल्कुल सही जवाब है, option number B is the correct answer हो जाएगा दोस्तों, राजेंद्र प्रथम के द्वारा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड है गाइज, किसने दस सौ सतहत्तर ईस्वी में बानवे व्यापारियों का एक शिष्टमंडल चीन भेजा? जी बिल्कुल सही जवाब है, option number D is the correct answer हो जाएगा दोस्तों, कुलोत्तुंग चोल प्रथम। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्थ है गाइज, महासभा की कार्यकारिणी समिति को कहा जाता था? जी बिल्कुल सही जवाब है, option number A is the correct answer हो जाएगा दोस्तों, वरियम कहा जाता था।
महा क्वेश्चन नंबर फाइव है गाइज, कहाँ से प्राप्त अभिलेखों से महासभा की कार्यप्रणाली के विषय में विस्तृत जानकारी मिलती है? चार ऑप्शन आप लोग बीच है, सही आंसर कमेंट कीजिए। जी बिल्कुल सही जवाब है, option number A is the correct answer हो जाएगा, उत्तर मेरूर से। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स है गाइज, चोल काल में कड़ी में का अर्थ था। जी बिल्कुल सही जवाब है, option number A is the correct answer हो जाएगा गाइज, भू राजस्व या लगान। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन है गाइज, चोल काल में नौसेना का सर्वाधिक विकास किसके समय में हुआ? जी बिल्कुल सही जवाब होगा, option number C is the correct answer हो जाएगा, राजेंद्र प्रथम के काल में। चलिए क्वेश्चन नंबर एट है गाइज, युद्ध में विशेष पराक्रम दिखाने वाले योद्धा को कौन सी उपाधि दी जाती थी? जी बिल्कुल सही जवाब है, option number A is the correct answer हो जाएगा, क्षत्रिय शिखामणि की उपाधि। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन है गाइज, परैया का अर्थ बताइए। चार ऑप्शन आप लोग बीच है। जी परैया का अर्थ है मतलब कि अछूत, option number A is the correct answer हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन है गाइज आप लोग के बीच में, चोल काल में सोने के सिक्के कहलाते थे। जी बिल्कुल सही जवाब है, option number A is the correct answer हो जाएगा, कुलंजू कहलाता था। चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन है गाइज, चोल काल में राज्य की स्वामित्व वाली भूमि कहलाती थी। जी बिल्कुल सही जवाब है, option number A is the correct answer हो जाएगा दोस्तों, प्रभु। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है गाइज, चोल काल में किसने हिरण्यगर्भ नामक त्यौहार का आयोजन किया था? जी बिल्कुल सही जवाब है, option number A is the correct answer हो जाएगा, लोक लोकम लोक महादेवी ने, लोक महादेवी के द्वारा किया गया था। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, चीन में व्यापारिक दूत भेजने वाला भेजने वाला जो वोल सम्राट थे वो कौन थे? भेजने वाला सम्राट कौन थे, ये था गाइस क्वेश्चन, थोड़ा मिस्टेक टाइप हुआ है। चीन में व्यापारिक दूत भेजने वाला सम्राट कौन थे ये बताइए।
देखिए क्वेश्चन जो है गाइज एक्चुअली क्वेश्चन ये क्या होगा, ये आपका चोल होगा, वोल लिखा गया है, ठीक है ना। चीन में व्यापारिक दूत भेजने वाला वोल सम्राट कौन था? ये आपका सही आंसर इसका हो जाएगा D, option number D is the correct answer हो जाएगा गाइज, ध्यान रखिएगा ऑप्शन डी सही जवाब होगा, उपयुक्त सभी। राजराज प्रथम, राजेंद्र प्रथम, कौ-, कुलोत्तुंग, चोल प्रथम, ये तीनों थे। चलिए क्वेश्चन नंबर 14 है गाइज, नाना देसी निगम क्या था? चार ऑप्शन आप लोग बीच है, सही आंसर कमेंट कीजिए। जी बिल्कुल सही जवाब है, option number A is the correct answer हो जाएगा। दूर दूर के प्रदेशों के साथ व्यापार करने वाले व्यापारियों का एक निगम था, नाना देसी निगम। चलिए क्वेश्चन नंबर 15 है गाइस, प्रसिद्ध कलाविद फर्ग्यूसन ने किसके बारे में कहा है? उस काल के कलाकारों ने दैत्यों की तरह कल्पना की और जौहरियों की तरह उसे पूरा किया। जी बिल्कुल सही जवाब है, option number A is the correct answer हो जाएगा, चोल स्थापत्य कला ने। चलिए क्वेश्चन नंबर 16 है गाइस आप लोग के बीच में, तंजोर का बृहदेश्वर या राज, राजराजेश्वर मंदिर किस देवता को समर्पित है? जी बिल्कुल सही जवाब है, option number A is the correct answer हो जाएगा, शिव देवता को। चलिए क्वेश्चन नंबर 17 है गाइस आप लोग के बीच में, गंगे कोंड चोलपुरम का शिव मंदिर का निर्माण किसके समय में हुआ? जी बिल्कुल सही जवाब है, option number B is the correct answer हो जाएगा दोस्तों, राजेंद्र प्रथम। क्वेश्चन नंबर 18 है गाइस, चोल कालीन। जी बिल्कुल सही जवाब है, option number D is the correct answer हो जाएगा, जय गोंदर। एक मिनट गाइस, चलिए क्वेश्चन नंबर 20 है, 19 तो हम लोग देख लेंगे गाइस। रुद्रमांबा, रुद्रम्बा किस राजवंश की प्रसिद्ध महिला शासक थी? क्वेश्चन नंबर 20 गाइस। जी गाइस क्वेश्चन नंबर 20 का जो सही आंसर होगा option number A is the correct answer हो जाएगा, मिला लीजिएगा, ऑप्शन ए सही जवाब होगा, काकतीय का, ठीक है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर 21 है दोस्तों, प्रसिद्ध चोल शासक राजराजा प्रथम का मूल नाम क्या था, ये आप लोग बताइए। चार ऑप्शन आप लोग बीच है।
जी बिल्कुल सही जवाब है, option number A is the सही आंसर हो जाएगा, अरिमौलीवर्मन। अरिमौलीवर्मन ऑप्शन ए सही जवाब होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है गाइस, वह चोल राजा कौन था जिसने श्रीलंका को पूर्ण स्वतंत्रता दी और सिंहल राजकुमार के साथ अपनी पुत्री का विवाह कर दिया था? जी बिल्कुल सही जवाब है, option number A is the correct answer हो जाएगा दोस्तों, कुलोतुंग प्रथम। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्ड है गाइस आप लोग के बीच में, गजनी का वह प्रथम शासक कौन था जो खलीफाओं से सुल्तान की उपाधि धारण ग्रहण करने ग्रहण कर सुल्तान कहलाने वाला प्रथम शासक बना? जी बिल्कुल सही जवाब है, option number B is the correct answer हो जाएगा, Mohammad Ghaznavi. Question number twenty four है गाइस, महमूद गजनवी के सभी आक्रमणों जो एक हज़ार ईस्वी से दस हज़ार एक हज़ार छब्बीस ईस्वी के बीच में हुआ था, में सर्वाधिक महत्वपूर्ण आक्रमण कौन सा था? मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन बनता है गाइस। जी बिल्कुल सही जवाब है, option number C is the correct answer हो जाएगा, सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण दस सौ पच्चीस से छप्पन का उद्देश्य क्या रहा? जी बिल्कुल सही जवाब है, option number D is the correct answer हो जाएगा, मध्य एशिया में एक बड़े साम्राज्य की स्थापना के लिए धन प्राप्त करना, ये आपका मेन मोटो था गाइस महमूद गजनवी का, और जो कि आज मैंने आप लोगों का टॉप 25 क्वेश्चन का प्रैक्टिस करवा दिया है गाइस। सेशन कैसा लगा कमेंट बॉक्स के माध्यम से जरूर वीडियो फीडबैक दीजिएगा। सेशन अच्छा तो लाइक कर दीजिएगा, साथ में दोस्तों के बीच में शेयर कर दीजिएगा और, और सब्सक्राइब कर लीजिएगा गाइस। टेलीग्राम चैनल चलता है, जरूर ज्वाइनिंग कर लीजिएगा। और सेशन को पूरा देखने, देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।